अयोध्य में पुरानी पेंशन बहाली और नेजी करन के खिलाफ शहर के जी आईसी के परीसर में चल रहे पेंशन करांती महा समेलिन के दुरान बीमा अभी करता रमेश पाल के साथ सिक्षक के द्वरा अभधरता करने का मामला सामने है जी आईसी परीसर के अंदर बज्जाज अलीज लाइफ इंशॉरेंस कॉपरेटिव लिमिटेट की और से बैनर को हचाने को लेकर जबदस्ती करने लगे बीमा अभी करता रमीश पाल से मेदान से बहार निकलने को लेकर कहने लगे बीवाभी गतार अमिश्पाल ने आरूप लगा तो वे कहा कि जुलपान वाले स्थान पर हमें बैनर लगाया था तो एक शिक्षक आय उन्हें कहा कि आप बैनर लगाकर हमारा विरूत करें हैं इसको यहां से हटाईए जब मैंने उनके सामें अपनी बात रखी तो उसने कहा कि मैं किसी की प्रकार का विरूत का पॉइंट रखा ही नहीं है हमने उससे पुरानी पेंशन भाली को लेकर इंशॉरेंस के वारे में सिक्षकों को जागरू करने का काम किया है अपने बच्चे को अच्छा पढ़ाना चाहते हैं आप अच्छी जगह इन्वेश करिए अच्छा रिटन पाईए आपका बच्चा उन्नेत करें आगे बढ़े नोगरी पाए भटकना ना पड़े इसलिए अब वह सिच्छक गड़ी थे लेकिन उनको ऐसा लगा कि मैं उनका विरोध कर रहा हूं तो मैं यहां किसी से लड़ाई करने नहीं आया हूं रमेश पाल नाम है अब सक्टर में आपको इसरेंश इंशोड करता है कि आपका हिलाज हो जाए आज के समय में मनुष्ट अगर कमा रहा है कोई भी कमा रहा है तो एक रुपया कमा रहा है तो उसका 35 पैसा जो है इलाज में खंच जाता है और इलाज वह भी बहुत जरूरी ह होता है कि जीवन आपन के साथ जीवर सुरुचा भी चाहिए आज के सब्सक्राइब में इस्टार हेल्ट आप इस्टार हेल्ट की पाल्सी लेंगे इंस्योरेंस की तो आपको सालाना एक परिवार में अगर अगर ऑस्तन चार लोग है तो आपका करने के बाद आप पांच लाग के रिस्कवर में रहेंगे तो आपके पूरे हिलाज का खर्चा हास्पिटल में आप इस्टार हेल्ट कंपनी उद्राइब क्या कहेंगे आम जन्माने से यह कहेंगे कि हर ब्रेक्ट को एक हेल्ट इंसरेंस जरूर लेना चाहिए और इस्टार में 2006 से काम कर रही है सब फांडर कंपनी है इसलिए हमारे पास अच्छी स्क्रीमें उपलब है तरह में स्पार्प